लोकसभा चुनाव में बीजेपी को जोरदार झटका लगा था। पार्टी बहुमत के आंकड़े से बहुत पीछे रह गई थी और अब एक और चुनाव में उसकी हार तय होती दिखाई दे रही है। सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर वोटिंग का काम पूरा हो गया है और वोटिंग के बाद जो रुझान सामने आए हैं उसमें बीजेपी और उसके सहयोगियों की बड़ी हार दिखाई दे रही है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि अभी से ही बीजेपी नेता हार के लिए बहानेबाजी शुरू कर चुके हैं। जहां इंडिया गठबंधन में शामिल पार्टियों की सरकार है, वहां प्रशासनिक मशीनरी के गलत इस्तेमाल के आरोप लगाए जा रहे हैं और जहां सरकार बीजेपी की है, वहां हार मिलने पर राज्य संगठन पर जिम्मेदारी डालने की तैयारी है। दरअसल बीजेपी के लिए वोटिंग के बाद जो रुझान सामने आ रहे हैं उसमें एनडीए को दो सीट मिलना भी मुश्किल दिखाई दे रहा है। जिन सीटों पर चुनाव हो रहा है उसमें पश्चिम बंगाल की चार, हिमाचल प्रदेश की तीन, उत्तराखंड की दो सीटों के अलावा तमिलनाडु, बिहार, मध्य प्रदेश और पंजाब की एक एक सीट शामिल है। और वोटिंग के बाद जो रुझान आए हैं उसने बीजेपी की नींद उड़ा दी है, क्योंकि बीजेपी के लिए इस बार उपचुनाव में खाता खुलना भी मुश्किल दिखाई दे रहा है। पश्चिम बंगाल में तो हार के डर से बीजेपी नेताओं ने पहले से ही दावा करना शुरू कर दिया है कि टीएमसी ने बीजेपी समर्थकों को वोट ही नहीं डालने दिया है। वैसे भी राज्य की जिन चार सीटों पर वोटिंग हुई है उसमें उत्तर चौबीस परगना जिले की बगदाह, नादिया की रानाघाट दक्षिण, उत्तर दिनाजपुर की रायगंज और कोलकाता की मानिकतला की सीट शामिल है। दरअसल लोकसभा चुनाव के समय बीजेपी विधायक कृष्ण कल्याणी, विश्वजीत दास और मुकुट मणि अधिकारी ने इस्तीफा दे दिया था और बीजेपी में शामिल हो गए थे, जबकि मानिकतला सीट पर टीएमसी विधायक की जान चली गई थी। और इस बार बीजेपी के लिए चारों में से एक सीट जीतना भी मुश्किल दिखाई दे रहा है। वोटिंग के बाद बीजेपी नेताओं के बयान भी इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल के बाद जिस राज्य में सबसे ज्यादा सीटों पर उपचुनाव हुआ वो हिमाचल प्रदेश है। यहाँ की हमीरपुर, नालागढ़ और देहरा सीट पर वोटिंग हुई। इन तीनों ही सीटों पर दो साल पहले निर्दलीय विधायक चुनाव जीते थे। बाद में वो तीनों ही विधायकों ने इस्तीफा दे दिया और बीजेपी में शामिल हो गए। जिन तीन सीटों पर वोटिंग हुई उसमें सभी की निगाहें कांगड़ा की देहरा सीट पर है। इस सीट पर कांग्रेस की तरफ से सीएम सुक्खू की पत्नी कमलेश ठाकुर चुनाव लड़ी हैं, तो बीजेपी से होशियार सिंह, और वोटिंग के बाद कमलेश ठाकुर का पलड़ा भारी बताया जा रहा है। हमीरपुर और नालागढ़ सीट पर भी कांग्रेस मजबूत दिखाई दे रही है। उत्तराखंड की दो सीटों पर वोटिंग हुई, जिसमें से मंगलौर सीट बीजेपी कभी भी नहीं जीत पाई है और उपचुनाव में भी यहां कांग्रेस मजबूत दिखाई दी है। इस सीट पर दलित और मुस्लिम वोटों की संख्या सबसे ज्यादा है। कांग्रेस ने यहां पर काजी मोहम्मद निजामुद्दीन को तो बीजेपी ने करतार सिंह भड़ाना को टिकट दिया है, जबकि बद्रीनाथ सीट पर भी बीजेपी मुश्किल में दिखाई दे रही है। इस सीट पर चुनाव दल बदल के चलते हो रहा है। दो हज़ार बाईस में बद्रीनाथ सीट पर कांग्रेस के राजेंद्र भंडारी चुनाव जीते थे, लेकिन लोकसभा चुनाव में वो इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हो गए।
चुनाव में भंडारी का दल बदल बड़ा मुद्दा बन गया था। बीजेपी ने भंडारी को टिकट तो दे दिया, लेकिन जनता की नाराजगी उन्हें पूरे चुनाव में झेलनी पड़ी और वोटिंग के दिन भी यही दिखाई दिया। ऐसे में कोई चमत्कार ही भंडारी को फिर से विधानसभा में पहुंचा सकता है। मध्य प्रदेश के अमरवाड़ा सीट की बात करें तो इसे कांग्रेस का गढ़ माना जाता है। बीजेपी ने कई बार इस सीट पर कांग्रेस के नेताओं का दल बदल कराकर टिकट दिया है, लेकिन हर बार उसे असफलता ही मिली है। इस बार भी कमलेश शाह, जो छह महीने पहले कांग्रेस की टिकट पर चुनाव जीते थे और फिर इस्तीफा देकर बीजेपी में चले गए, बीजेपी ने उन्हें उम्मीदवार बना दिया है, लेकिन उपचुनाव में कमलेश शाह की जमीन खिसकती दिखाई दी है। बात बिहार की रुपौली सीट की करें तो दलबदल को लेकर आर जे डी की उम्मीदवार बीमा भारती को जरूर थोड़ी मुश्किल आ रही है, लेकिन अंतिम समय पर पूर्णिया के सांसद पप्पू यादव के समर्थन के बाद भारती की स्थिति में सुधार हुआ और वो मजबूत हो गई। वोटिंग के बाद बीमा भारती की तरफ से जीत का दावा किया गया है। तो इस सीट पर जे डी यू उम्मीदवार कलाधर मंडल अंतिम समय तक मुकाबले में बने रहे, जबकि पंजाब की जालंधर पश्चिम और तमिलनाडु की विक्रवांडी सीट पर भी इंडिया गठबंधन ही मजबूत स्थिति में दिखाई दे रहा है।